Hello friend, welcome back to technical Adhikari channel. तो फ्रेंड्स, आज की video में मैं आपको bataunga kaise जो है हम Google AdSense पे अपने bank account को ऐड kr sakte hain। और फ्रेंड्स, ये सब कुछ हम करने वाले हैं अपने एंड्रॉयड फ़ोन से। अगर आप एक न्यू यूट्यूबर है तो आपके पास एक एंड्रॉयड फ़ोन होगा, तो फ्रेंड्स आप सब कुछ अपने एंड्रॉयड फ़ोन से कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, आज की video बहुत ही ज़्यादा जो है इंटरेस्टिंग होने वाली है। Video को एंड तक देखते रहिए और चैनल पर पहली बार आए हो तो फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन कर लीजिए, ताकि आपको ऐसी video का जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले मिल सके। तो फ्रेंड्स, बात करते हैं, अगर आपके Google AdSense पे दस डॉलर कंप्लीट हो जाते हैं तो उसके बाद जो है हमें एक पिन वेरीफाई करना होता है। वेरीफाई करने के बाद जो है फ्रेंड्स हमें Google AdSense पे अपने बैंक डिटेल जो है उसे ऐड करना होता है या बैंक को ऐड करना होता है, वो हम कैसे कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स फाइनली आज की video में आपको पूरा बताने वाला हूं, तो Video को जो है एंड तक देखते रहिए। तो फ्रेंड्स, अब क्या है कि जब गूगल अकाउंट में हमारा पेन पिन वेरीफाई हो जाता है तो उसके बाद जो है हमें अपने bank account को जो है वहाँ पे ऐड करना होता है। तो फ्रेंड्स, इसके लिए दो तीन चीज़ें बहुत ही ज़रूरी होती है, जैसे कि आपको प्रॉपर जो बैंक डिटेल है वो फिलअप करनी पड़ेगी और सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी है वो होता है स्विफ्ट कोड। अगर आपको अपने बैंक का स्विफ्ट कोड पता नहीं है तो सबसे पहले आप वो जान लीजिए। इसके लिए आपको अपने बैंक में जाना पड़ेगा, वहाँ पे बात करनी पड़ेगी जो भी मैनेजर रहता है या इंक्वायरी जो काउंटर है कि आपके बैंक का स्विफ्ट कोड क्या है। बाकी और सारी चीज़ें आपको अपने जो है पासबुक में मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, अब मैं सिंपल से आपको बताता हूँ कैसे हम इसे ऐड कर सकते हैं, Google AdSense पे अपने जो है बैंक को ऐड कर सकते हैं। इसके लिए फ्रेंड्स आपको लेके चलता हूँ अपने एंड्रॉयड फ़ोन के स्क्रीन पे कैसे हम ये पूरा जो है प्रोसेस कंप्लीट करते हैं। फ्रेंड्स, तो Google AdSense पे अपने bank account को ऐड करने के लिए सबसे पहले आपको गूगल क्रोम ब्राउज़र पे आ जाना है। यहाँ पे आपको अपने आईडी से लॉगिन होना है, क्योंकि मैं ऑलरेडी यहाँ पे लॉगिन हूँ। तो फ्रेंड्स, मैं सीधे जो है Google AdSense अकाउंट में अपने आ जाता हूँ। आपको यहाँ पे लॉगिन होना पड़ेगा। फ्रेंड्स, जब आपके Google AdSense पे दस डॉलर कंप्लीट हो जाएंगे तो यहाँ पे आपको जो है एक पिन वेरीफाई करना होगा। उसके बाद फ्रेंड्स आपको अपने बैंक को यहाँ पे ऐड करना होगा। उसके लिए आपको क्या करना है फ्रेंड्स, सबसे पहले थ्री डॉट पे जाना है। यहाँ पे आपको पेमेंट मेथड पे जाना है। जैसे ही आप पेमेंट मेथड पे जाते हो तो फ्रेंड्स यहाँ पे एक पेज ओपन हो जाएगा जो कि कुछ इस तरीके का होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ से आपको जो है एक ऑप्शन मिलता है ऐड पेमेंट मेथड। तो सिंपल सा आपको यहाँ पे कर देना है टैब। टैप करने के बाद फिर से फ्रेंड्स आप देख रहे होंगे यहाँ पे कुछ इस तरीके का जो है पेज आपके सामने आ जाएगा, ओपन हो जाएगा। और यही पेज है जो आपको बहुत ही अच्छे से केयरफुली भरना है। जो भी बैंक की डिटेल आपकी है एज it is वही यहाँ पे आपको सबसे अच्छे तरीके से इसे फिलअप करना है। आपका बैंक का नाम और आप बैंक का नाम और आईएफएससी कोड, स्विफ्ट कोड, ये सारे आपको प्रॉपर अच्छे से दे के भरना है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले मैं इसे फिलअप करता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ कैसे आप इसे कर सकते हो।
फ्रेंड्स, जैसे ही आप इस फॉर्म को फिल कर देते हो, आप देख रहे होंगे कि मैंने ये फिल कर दिया, बीच में थोड़ा ब्लर किया है क्योंकि थोड़ा सिक्योरिटी रीज़न की वजह से। आप इसे पूरे प्रॉपर तरीके से जो है फिल कर लीजिए। उसके बाद फ्रेंड्स आपको नीचे ऑप्शन आता है यहाँ पे सेव का। उससे पहले फ्रेंड्स सबसे पहला जो चीज़ है वो है बेनिफिशियल आईडी ऑप्शन। ये जो है इसमें कुछ भी नहीं करना। Name of the bank account, उसमें अपना अपना नाम लिखना है, जो भी आपके बैंक में नेम है एज it is वही डालना है। आप उसके बाद बैंक नाम आपने डालना है, फिर I F S C code आपने डालना है, स्विफ्ट कोड डालना है और आपका अकाउंट नंबर डालना है, फिर उसे री एंटर करना है। यही आपने फिल करना है। पूरा फॉर्म को फिल करने के बाद फ्रेंड्स आपको नीचे ऑप्शन मिल रहा है सेव का, तो सिंपल सा आपको यहाँ पे टैप कर देना और सेव कर देना है। तो फ्रेंड्स जैसे ही आप इसे सेव करते हैं तो आप यहाँ पे देख रहे होंगे आपका जो bank account है वो अब जो है google AdSense पे जो है ऐड हो चुका है, वेरीफाई भी हो चुका है। और अब यहाँ पे आप देख रहे होंगे bank transfer to bank account, तो यहाँ पे आपका जो बैंक है वो अब ऐड हो चुका है। और जो भी जब भी आपके google AdSense पे हंड्रेड डॉलर कंप्लीट हो जाएंगे तो आपकी पहली पेमेंट वहाँ से रिलीज़ कर दी जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ Video आपको पसंद आई होगी फ्रेंड्स।
I hope friends, उम्मीद करता हूँ Video आपको जो है पसंद आ गई होगी और आपको समझ आ गया होगा कि google AdSense पे हम अपने bank account को कैसे ऐड कर सकते हैं। तो Video पसंद आए तो Video को लाइक कर दीजिए फ्रेंड्स, और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर लीजिए ताकि आपको हमारी न्यू Video का जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले मिल सके।